गर्भावस्था के दौरान एक महिला को यूँ तो कई तरह की समस्याओं से गुजरना पड़ता है, लेकिन गर्मियों का मौसम उनकी इन परेशानियों को और बढ़ा सकता है। इस मौसम में हमेशा ठंडा खाने और पीने का मन करता है, लेकिन अगर आप प्रेग्नेंट हैं और अगर आप ज़्यादा ठंडी चीज़ों का सेवन करती हैं तो उससे आपके शरीर में सूजन की समस्या हो सकती है। इसके अलावा इस मौसम में आपका वेट गेन हो सकता है, सूजन बढ़ सकती है, ब्लड प्रेशर की समस्या और कई सारी दूसरी परेशानियाँ भी हो सकती हैं। तो अगर आप अभी प्रेग्नेंट हैं और गर्मी का मौसम है तो आप कुछ चीज़ का ध्यान रख के अपनी गर्मियों को आसानी से निकाल सकती हैं और कुछ सारी ठंडी चीज़ों का सेवन भी आप कर सकती हैं। ऐसी ठंडी चीज़ें आप लें जिसमें कैलोरी और चीनी ना हो या बहुत ही कम मात्रा में हो। आप केले या खीरे को ठंडा करके खा सकती हैं, ये ठंडा भी हो जाएगा और आपको फ़ायदा भी करेगा। इसके अलावा आप थोड़े से पीनट बटर या फलों में आप दही मिलाकर, ठंडा दही मिलाकर भी खा सकती हैं, इससे भी आपको काफ़ी राहत मिलेगी और दही आपके पेट को भी ठंडा पहुंचाएगा और आपके पेट के लिए भी फ़ायदेमंद होगा। ये सभी चीज़ें आपको गर्मी से राहत देंगी। और अगर आप अभी प्रेग्नेंट हैं तो गर्मी के मौसम में ख़ास करके आप जीन्स या जैगिंग्स या बहुत ज़्यादा मोटी लेगिंग्स आप ना पहनें। हल्के आप मैक्सी ड्रेसेस जो होते हैं वो आप लें, कॉटन के ढीले ढाले कपड़े लें। हल्के कलर के ढीले कपड़े पहनने से आपके शरीर को बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील होगा, बहुत आराम मिलेगा। और सैंडल आप हमेशा ऐसे पहने, ऐसे फुटवियर का यूज़ करें जो आगे से खुले हुए हों। इससे आपके पैर को ठंडक पहुंचेगी, उन्हें हवा लगेगी और उनमें सूजन नहीं आएगी। और गर्मियों के मौसम में आप ये भी कोशिश करें कि बहुत ज़्यादा नमक वाली चीज़ें खाने से परहेज़ करें, इससे आपका बीपी भी कंट्रोल रहेगा। और गर्मियों में आप डिहाइड्रेशन की समस्या से बचने के लिए भरपूर मात्रा में पानी लें और लिक्विड वाली चीज़ें लें, जैसे कि आप नारियल पानी का यूज़ कर सकती हैं और फलों के जूस का सेवन कर सकती हैं। उसी जगह आप कोल्ड ड्रिंक वगैरह से आप दूर रहें या जो पैकेट वाला जूस, पैक जूस जो आता है उससे भी आप दूर रहें, क्योंकि उसमें शुगर बहुत ही ज़्यादा मात्रा में मिली हुई होती है जो कि आपकी प्रेगनेंसी के लिए सेफ़ नहीं है। और इसी की जगह जब आपको बहुत ज़्यादा गर्मी महसूस हो तो आप नहा सकती हैं, आप शावर ले सकती हैं और अपने कमरे को आप आरामदायक बना के रखें। गर्मियों में आप खरबूजे और तरबूज का सेवन ज़रूर करें, क्योंकि ये पानी से भरपूर फल होते हैं और ये आपके हाइड्रेशन लेवल को हाई रखते हैं। और अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो कुछ फलों से आपको परहेज़ भी करना चाहिए, जैसे कि शुरुआती महीना अगर आपका चल रहा है तो आपको पपीते और अनानास से परहेज़ करना चाहिए।
ऐसे फल खाने से आपको मिसकैरेज भी हो सकता है। और गर्मी के मौसम में आप प्रेग्नेंट हैं तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि अभी गर्मियों के मौसम में आप दिन में सूरज की रोशनी जब बहुत तेज़ होती है तो ऐसे समय में आप बाहर निकलने से बचें, क्योंकि ऐसे समय में आपको डिहाइड्रेशन हो सकता है और बहुत ज़्यादा तेज़ धूप में निकलने से आपको चक्कर भी आ सकता है, तो कई सारी समस्याएं खड़ी हो सकती हैं।